नमस्कार मैं हूँ संजीव सर्माइब तो जो जबर्दस्ट जो एक conflict शुरू हो चुका है Middle East में इसराइल और हमास के बीच में और आपको पता है वीकेंड में बहुत जबर्दस्ट लडाई हुई है हमास के fighters एंटर कर गए हैं इसराइल में और उसके अगेंस इसराइल ने गाजा में बहुत एक फ्राइक्स किये जबर्दस्ट चल रहा है उसका असर बजार के ऊपर डारेक्ट आ रहा है 483 पॉइंट मार्केट डाउन है और लगवग सारे सेक्टर गाउन है और सेंसेक स्टॉक में से भी मैक्सिमम जो है आज डाउन ही चल रहे हैं और सेक्टर्स भी आज सब रेड में चल रहे हैं तो देखें बड़े लूजर जो हैं वो हैं महिंद्रा और इसका एक कारण ये बताया जा रहा है कि क्रूड ओयल के दाम बढ़ गए जब से लगाई शुरू हुई है तो चार परसेंट क्रूड में तीजी आई है और ये बताया जा रहा है कि अगर ये कॉन्फलिक लंबा चलता है तो एक्विटी मार्केट के लिए नेगेटिव है तो अब आए हम अपन को नीचे लीट किया है ताटा स्थील भी एक परसेंट से जाजा डाउन था अब इसके लावा आज जो है पिस यू बैंक में बहुत फॉल आया है अब अब ये सब जो पीएशु बैंक में देखिए पैंक अब महरास्थ्ता परसेंट डाउन यूको बैंक सारे छे परसेंट डाउन इंडियन ओवर सीज बैंक भी छे परसंट से जारा डाउन सेंट्रल बैंक भी इंडिया चे परसंट डाउन तो यह सब जो पी एश्यू बैंक्स है जो अच्छे चल रहे थे इनमें काफी सेलिंग आई है सब 6-5-5 परसंट रिचे की जरुफ जा रहे हैं उसके लावा इंडिया से यॉरप तक का जो कॉरिडोर बनने की बात हुई थी वो मिड्ली से जाना है तो अब उसके उपर अंचर्टिंटी है तो रेल्वे स्टॉक्स निया जुरियाद किया है कि कैसे रियाद किया है तो इर्कॉन इंटर्नाशनल 6 परसंट डाउन होगी इनका पार्टि प्रजेक्ट में और रेल्वेकास निगाम पांच परसंट डाउन इंडिन रेल्वे फानांस कोर्परेशन यह भी पांच परसंट डाउन तो इस आप देख रहे हैं कि कैसे-कैसे जो कॉन्फिक्ट है मिडली इस का उसका सभी सेक्टर पर असर आ रहा है स्टार्टिंग यह जाग्जयाग थाच्छो एंकि और शेयाग बच्रटिंग बढ़ में विद्धक्ट की आप समय कि अबने विए कि आप सूंदाधन था सक्तूर में फूरी इस की आए कि अबिएक्ट रहाए हैं कि अउनियाड़ सेफ्क्टर अबग शेशन प्रश्याएं वें चर्या हैं